हेलो गाइस, मैं अंकुर आप सभी का स्वागत करता हूं एक नई वीडियो में। इस वीडियो में गाइस हम बात करने वाले हैं आईपीओस के बारे में। ओला आईपीओ को लेकर एक बहुत बड़ी न्यूज निकलती दिख रही है, उस न्यूज के बारे में बात करेंगे, ठीक है। उसके साथ ही गाइस आपने थंबनेल पे आई होप देख लिया होगा, यहाँ पे अपकमिंग आईपीओ के बारे में बात करेंगे, एसएमई कैटेगरी और मेन लाइन दोनों, ठीक है। उसके साथ ही एक आईपीओ कंफर्म्ड है, उसकी GMP और सारे SME IPO के लेटेस्ट GMP हम इस वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो आपको अंत तक बने रहना है ताकि सारी जानकारी सही तरीके से समझ आ सके, और अगर जो आप चैनल पे पहली बार आए तो आपको सब्सक्राइब भी कर लेना है ताकि बेहतर अपडेट्स आपको हमेशा हमारी तरफ से मिलती रहे। तो चलिए अपनी डिटेल्स को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम main line IPO Sanstar limited IPO से। गाइस इसका हमने ऑलरेडी डिटेल्ड वीडियो डाल दिया है, अगर जो अब तक आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में और वीडियो के एंड में लिंक मिल जाएगा, जरूर जाके देख लेना। काफी सही तरीके से सब कुछ बताया, बहुत छोटी वीडियो सात साढ़े सात मिनट की, तो बिल्कुल जाके देख लेना, ठीक है। तो गाइस आईपीओ की ओपनिंग डेट की बात करें तो नाइनटीन ऑफ जुलाई को ओपन होगा, ट्वेंटी थर्ड को क्लोज होने वाला है, ट्वेंटी फोर को अलॉटमेंट डेट है, ट्वेंटी सिक्स को इसकी लिस्टिंग डेट है, नाइन्टी फाइव का प्राइस बंड है, स्प्लिट हुआ है, ठीक है। और मैंने ये चीज क्लियरली बताई कि स्प्लिट हुआ है तो उसका क्या रीजन है, महंगा सस्ता सब कुछ डिटेल वीडियो में देखोगे समझ जाओगे। साइज 510 करोड़ का है, छोटा आईपीओ साइज है। बात रह गई करंट में इस आईपीओ ग्रे मार्केट प्रीमियम की, तो जो GMP है वो हमें forty rupees to forty two rupees के आसपास निकलता दिख रहा है, जिसके हिसाब से अराउंड 44% अगेन अप्रोक्सीमेटली होता है, ठीक है। तो गाइस एक मेन लाइन का कंफर्म अपकमिंग आईपीओ यही था, ठीक है। अब हम आगे दूसरे आईपीओ के बारे में जानेंगे, बट आपको बता दूं कि अपकमिंग आईपीओ की लिस्ट आपको अगर जो जाननी है तो इस वीडियो को देख सकते हो। जो आईपीओ हमने बताया था वो कंफर्म होता दिखा है, और उसके साथ ही गाइस इस वीडियो में जितने भी आईपीओ अप्रूव्ड हैं उनके बारे में हमने बता रखा है, यानी कि जिनकी डीआरएचपी फाइल थी और सेबी से अप्रूवल मिल चुका है, ठीक है। तो वो सारी चीजें आप इस वीडियो में देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाने वाला है। साथ में Tata Group के आईपीओ में अगर जो आपको शेयर होल्डर कैटेगरी में इंटरेस्ट है, जैसे टाटा टेक्नोलॉजी मिला था, तो गाइस Tata Group के आठ धमाकेदार आईपीओ आ सकते हैं। किस स्टॉक को खरीदना है, कौन कौन से आईपीओ आ सकते हैं, डिटेल में वीडियो बना रखी है, छोटी सी वीडियो है, जाके देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी मिल जाएगा। तो आगे बढ़ते गाइस, और हमारी इस वीडियो में जो दूसरा आईपीओ है वो है Ola electric. Ola electric IPO में मैंने आपको कुछ दिन पहले अपडेट दिया था कि Ola Electric IPO लेट इसलिए हो रहा है कि वैल्यूएशन की बात फंसी हुई है, ठीक है। तो अब न्यूज निकल के आई है कि ये लोअर वैल्यूएशन पे आईपीओ ला सकते हैं, 4.5 बिलियन की वैल्यूएशन पे ला सकते हैं, ठीक है। और जो इसके पहले उन्होंने फंड रेज किया था वो 5.5 बिलियन के अकॉर्डिंग, मतलब कंपनी की वैल्यूएशन के अकॉर्डिंग फंड रेज किया था, तो करीब 17-18% अब ये कम पे ला रहे हैं, बिकॉज भाई अगर जो अच्छा वैल्यूएशन लेके आएंगे तो आईपीओ हिट होगा, और ये 17-18% का जो है लिस्टिंग गेन मान लो मिल जाता है, मान लो ये 5.5 बिलियन के बजाय 4.5 बिलियन पे लेके आ रहे हैं, इससे प्राइस बन अगर जो हंड्रेड रुपीज का होना था अस्सी रुपए पे हो गया, ठीक है। अब ये अस्सी रुपए के बजाय 100 के ऊपर लिस्ट होता है, 110 120 पे लिस्ट हो जाता है, क्योंकि आईपीओ का प्राइस बड़ा अच्छा है, ज्यादा लोग पैसा डालेंगे, तो ऐसी कंडीशन भाई कंपनी को तो वैसे ही फायदा हो जाने वाला है ना। अभी रिसेंटली आपने होनासा देखा था, मामाअर्थ, उसके साथ ही गो डिजिट देखा था, उन लोगों ने भी प्राइस बंड एडजस्ट किया था अपना वैल्यूएशन के अकॉर्डिंग, बट फिर भी महंगा था थोड़ा सा स्लाइटली, ठीक है। तो अगर जो प्राइस बंड अच्छा आता है तो आईपीओ अच्छा करता है, तो यहाँ पे 4.5 बिलियन के हिसाब से ये ला सकते हैं। और ये अगर जो फाइनल होता है तो जल्दी ही हमें, मतलब मैक्स टू मुझे लगता है कि अगस्त तक ये आईपीओ आता हुआ दिख जाएगा, ठीक है।
उसके साथ ही इसमें IPO का जो ओएफएस साइज रहने वाला है वो भी कट हो सकता है, ठीक है। इसके पहले 1750 करोड़ प्लान करते, अब वो 1000-1200 रहने वाला है और मेजोरिटी में जो पैसा उठाया जाएगा वो कंपनी यूज में उठाया जाएगा, तो ये एक पॉजिटिव बात रहने वाली है, ठीक है। और इस तरीके से गाइस इंपॉर्टेंट न्यूज हम इस चैनल पे अपडेट कर देते हैं। ये न्यूज चैनल है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दो नंबर पे मिल जाएगा, जरूर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। और नंबर एक पे एक चैनल का लिंक मिल जाएगा जहां पे आपको इस तरीके से शानदार गेन वाले शॉर्ट टर्म लेवल्स मिल जाते हैं स्टॉक्स के। देख सकते हो हम मुक्का प्रोटीन पे गाइड किया था हमने, ठीक है, ये कोई शॉर्ट टर्म लेवल नहीं था। हंड्रेड पॉइंट का लास्ट ट्यूसडे को बैंक निफ्टी में गेन, यहाँ देख सकते हो आप अराउंड 180 पॉइंट का एक, 140 पॉइंट का, यहाँ देख सकते हो एचबीएल पावर वही सेम अपडेट ही है। जोमेटो में बहुत शानदार गेन, इसके पहले आप देख सकते हो शॉर्ट टर्म लेवल्स में 189% अगेन, यहाँ स्विंग लेवल में देख सकते हो 72% अगेन, 320 पॉइंट का बैंक निफ्टी में गेन। तो आपको यहाँ पर रेगुलरली स्टॉक्स इंडेक्स के लेवल्स मिल जाते हैं प्रॉपर गाइडेंस और सपोर्ट के साथ। यहाँ देखो मैं स्वैप कर रहा हूँ, कितने सारे स्क्रीनशॉट है, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक नंबर एक पे है, ज्वाइन करो और आप खुद जाके चेक कर सकते हो ये सारी चीजें। बाकी दो नंबर पे न्यूज चैनल का लिंक आपको मैंने दिखाई दिया और तीन नंबर पे Instagram का भी लिंक है जहां बहुत सारी चीजें आपके लिए आती है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं गाइस और अब हम बात करते हैं SME IPO के बारे में, क्योंकि मेन लाइन IPO की डिटेल्स इतनी ही थी, ठीक है। जो IPO अप्रूव्ड हुए हैं वो सारा कुछ मैंने upcoming IPO की वीडियो में ऑलरेडी बता दिया है, जाके वो देख लेना, ठीक है। तो SME IPO में जो पहला नाम है गाइस वो है सहज सोलर। अलॉटमेंट क्लियर हो चुका है, आप में से कितने लोगों को मिला है कमेंट करके जरूर बताना। करंट में गाइस इस IPO के GMP की बात करूं 208 टू 210 रुपीज के आसपास निकलता दिख रहा है, जिसके हिसाब से अराउंड 115-16% अगेन होता है। और इसकी जो लिस्टिंग है गाइस वो नाइनटीन्थ ऑफ जुलाई को है। Next IPO guys Sati Polyplast, इस IPO का अलॉटमेंट नाइनटीन्थ ऑफ जुलाई को 22 को इसकी लिस्टिंग होने वाली है, ठीक है। करंट में गाइस ग्रे मार्केट की बात करें तो हमें 128 129 के आसपास निकलता दिख रहा है, जिसके हिसाब से 99% अगेन अप्रॉक्सीमेटली होता है, तो मान लो 100% का, ठीक है। थ्री एम पेपर्स बोर्ड्स पिछले IPO की तरह डेट सेम ही है। करंट में ग्रे मार्केट की बात करें तो हमें 38 39 रुपीज के आसपास निकलता दिख रहा है, जिसके हिसाब से 56 57% अगेन अप्रॉक्सीमेटली होता है। prizor viztech सेम डेट है पिछले IPO की तरह ही। करंट में गाइस ग्रे मार्केट की बात करें तो 115 टू 16 के आसपास निकलता दिख रहा है, जिसके हिसाब से अराउंड 133% अगेन अप्रॉक्सीमेटली होता है। नेक्स्ट IPO गाइस एलिया कमोडिटी, जिसमें हमें 75 टू 77 रुपीज का GMP निकलता दिख रहा है। करंट में इसके हिसाब से 81 82% अगेन अप्रॉक्सीमेटली होता है। इस साथ ही गाइस जो अभी एक्टिव है IPO तो अनवल ई मोटर्स IPO 18 ऑफ जुलाई को क्लोज होने वाला है। करंट में ग्रे मार्केट की बात करें तो हमें सेवन एट रुपीज के आसपास निकलता दिख रहा है, जिसके हिसाब से अराउंड 13 14% अगेन अप्रॉक्सीमेटली होता है। कटारी इंडस्ट्री की बात करें तो IPO नाइनटीन ऑफ जुलाई को क्लोज होने वाला है। करंट में इसका जो GMP है वो 51 52 रुपीज के आसपास निकलता दिख रहा है, जिसके हिसाब से अराउंड 54 55% अगेन होता है। माकॉप टेक्नोलॉजी गाइस ये IPO भी नाइनटीन ऑफ जुलाई को क्लोज होने वाला है। करंट में इस IPO का GMP 15 16 रुपीज के आसपास निकलता दिख रहा है, जिसके हिसाब से 21 22% अगेन अप्रॉक्सीमेटली होता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे upcoming IPO के लिए स्टार्ट हो रही है जो कि SME कैटेगरी के हैं। सार टेलीवेंचर पहला IPO है, 22 जुलाई को ओपन होगा, 24 को क्लोज होने वाला है। 210 इसका प्राइस बैंड और 500 का लॉट साइज रखा गया है। ग्रे मार्केट की बात करें तो 8 टू 10 रुपीज निकलता दिख रहा है, जिसके हिसाब से अराउंड 4 फोर फाइव परसेंट अगेन होता अप्रॉक्सीमेटली। प्राइस बैंड थोड़ा सा महंगा लग रहा है, अदरवाइज ठीक होता। अगला IPO guys R N F I services, जो कि 22 जुलाई को ओपन होगा, 24 को क्लोज होने वाला है। वन हंड्रेड फाइव रुपीज का प्राइस बैंड है और 1200 का लॉट साइज है। ग्रे मार्केट में अराउंड थर्टी एट रुपीज के आसपास का GMP निकलता दिख रहा है, जिसके हिसाब से thirty eight percent again approximately होता है, ठीक है। VVIP Infratech limited IPO twenty third को ओपन होगा, ट्वेंटी फिफ्थ को क्लोज होने वाला है। 93 का प्राइस बैंड है, 1200 का लॉट साइज है। ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करें तो थर्टी फोर, थर्टी फाइव रुपीज के आसपास का निकलता दिख रहा है, जिसके हिसाब से around thirty seven, thirty eight percent again approximately होता है। अगला IPO guys VL infra projects, जो कि ट्वेंटी थर्ड को ओपन होगा, ट्वेंटी फिफ्थ को क्लोज होने वाला है। 42 का प्राइस बैंड है, 3000 शेयर्स का लॉट साइज है और ग्रे मार्केट में ट्वेंटी ट्वेंटी वन रुपीज की डिमांड निकलती दिख रही है, जिसके हिसाब से अराउंड फिफ्टी परसेंट अगेन अप्रॉक्सीमेटली होता है। क्लिनिटेक लेबोरेटरीज गाइस अगला IPO है, ट्वेंटी फिफ्थ को ओपन होगा, ट्वेंटी नाइन को क्लोज होने वाला है। 96 का प्राइस बैंड है, 1200 का लॉट साइज है। GMP की बात करें तो कोई भी डिमांड निकलती नहीं दिख रही है और ये लास्ट IPO था हमारी लिस्ट का। तो पांच SME कैटेगरी के IPO मैंने बता दिया अपकमिंग के और एक मेन लाइन का आपको बताया है जो ये कंफर्म है। तो ये छह कंफर्म IPO है जिनकी डेट एंड हर एक चीज क्लियर है। बाकी अपकमिंग वीडियो वाली लिस्ट में सब कुछ पता चल जाएगा। जो अनकंफर्म से IPO आपको अगस्त में और जुलाई में आते हुए देख सकते हैं, ठीक है। तो सारी डिटेल्स आपको पसंद आई होगी I hope. अगर जो आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट भी दिखाना। मिलते हैं गाइस अगली वीडियो में, करते रहिएगा। Thank you watching guys, please stay healthy and bye for now.